देखिए, अगर आपके फ़ोन में वाइब्रेशन वर्क नहीं कर रहा है, किसी का कॉल आता है, मैसेज आता है तो आपका फ़ोन वाइब्रेट नहीं हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। तो बेसिकली तो बेसिकली जैसा मैं कर रहा हूँ मुझे फॉलो करते जाइए। तो एक बार पहले आपको मेक श्योर कर लेना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है और सेटिंग्स में जाने के बाद स्क्रॉल करके नीचे साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाना है और एक बार आप मेक श्योर कर ले कहीं आप आपने वाइब्रेट फॉर कॉल्स इसे और इन दोनों को इस तरीके से ऑफ तो नहीं किया है। वाइब्रेट ऑन टैप अगर आपको ऑन रखना है तो ये भी ऑन रख लीजिए, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है इतना। तो मेक श्योर करना है, इसे मैं ऑफ ही कर देता हूँ, बट मेक श्योर करना है ये दोनों ऑन हो। अगर ये ऑफ है इसे आप ऑन कर लीजिए। बहुत से लोग ये गलती करते हैं, इसे ऑफ रहने देते हैं, इस वजह से उनका वाइब्रेशन नहीं आता है, ठीक है। अब अगर ये ऑन है इसके बाद भी आपका वाइब्रेशन नहीं आ रहा है तो उसे कैसे सही करें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पर दो तरीके की प्रॉब्लम होती है, एक सॉफ्टवेयर से रिलेटेड और एक हार्डवेयर से रिलेटेड। तो सॉफ्टवेयर से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है वो कैसे सही करेंगे पहले मैं वो बताऊंगा, उसके बाद हार्डवेयर वाली। तो सेटिंग्स में जाना है और एक बार आपको अबाउट फ़ोन में जाकर यहाँ जो आपका वर्जन है, आपका जो सॉफ्टवेयर वर्जन है, इस पर क्लिक करके एक बार मेक श्योर कर लेना है कोई अपडेट तो नहीं आया है। तो यहाँ पर कोई अपडेट नहीं आया है। अगर आपको अपडेट आया है तो आप अपडेट कर लीजिए। कभी-कभी सॉफ्टवेयर इशू भी होता है, उसकी वजह से भी ये सब प्रॉब्लम्स आती हैं, ठीक है। अपडेट कर लिया, उसके बाद अगर आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हो रही है तो मेरे हिसाब से आपके सिस्टम में कोई बग है। तो, तो यहाँ पर आपको देखिए क्या करना है, आपको चले जाना है अबाउट फ़ोन में और उसके बाद यहाँ पर देखिए थोड़ा सा यहाँ पर एक रिस्की काम है। अ, ये करने के लिए हो सकता है आपका पूरा मोबाइल का डेटा, आपके वीडियोस, फ़ोटोज़ सब डिलीट हो जाए, बट अगर आप वो सब नहीं डिलीट करना चाहते हैं तो आपको बैकअप, बैकअप ले लेना है उसका। तो बैकअप एंड रिस्टोर पे क्लिक करके मोबाइल डिवाइस पे क्लिक करके आपको यहाँ पर अपना नंबर डालना है और ये सब चीज़ों का बैकअप ले लेना है, ठीक है। बैकअप ले लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर फैक्ट्री रीसेट पे आना है और यहाँ पर ये इरेज ऑल डेटा कर देना है, जिससे आपका सारा फ़ोन पहले जैसा न्यू हो जाएगा जैसे आपने लेकर आया था, और आपकी प्रॉब्लम्स भी सॉल्व हो जाएगी। बट आप बैकअप ज़रूर ले लें। अगर आप बैकअप ले लेंगे तो आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा, वापस सब आ जाएगा। अगर आप बैकअप बिना बैकअप लिए करते हैं, आपका फ़ोन इतना इंपॉर्टेंट डेटा नहीं है, तो आप बिना बैकअप लिए इसे कर दीजिए, इसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बट अगर ये एक हार्डवेयर से रिलेटेड इशू है तो अगर आपका फ़ोन वारंटी में है तो आप सर्विस सेंटर जा सकते हैं, वाइब्रेशन बोलिए उनको प्रॉब्लम है, वो आपको शायद फ्री में रिपेयर करके दे देंगे। बट अगर आपका वारंटी में नहीं है तो आप लोकल शॉप जाइए, वो तीन सौ से चार सौ रुपये लेंगे और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करके दे देंगे। कुछ पूछना है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।